दिवाली रोशनी का पर्व है। दिवाली का त्योहार जीवन में खुशियां और नई उमंग लेकर आता है। ये त्योहार हर साल कार्तिक अमावस्या की तिथि को मनाया जाता है। मान्यता के अनुसार इस दिन भगवान श्री राम 14 साल के वनवास के बाद अयोध्या लौटे थे, जिसकी खुशी में अयोध्या वासियों ने उनका स्वागत दीप जलाकर किया था। एक अन्य मान्यता यह भी है कि दिवाली के दिन ही मां लक्ष्मी प्रकट हुई थी, इस कारण इस दिन लक्ष्मी पूजन किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार दिवाली के दिन शुभ मुहूर्त में गणेश लक्ष्मी पूजन करने से घर में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस बार दिवाली पर कई तरह के शुभ संयोग बन रही हैं। आज दिवाली हस्त नक्षत्र और वैधृति योग में मनाई जा रही है। ये योग बहुत ही शुभ फल देने वाला और सुखमय जीवन के लिए अच्छा होता है। इसके अलावा बुध, जो भगवान गणेश को समर्पित है, वो तुला राशि में रहेंगे, जहां पर पहले से सूर्य और शुक्र मौजूद है। वहीं गुरु और शनि भी खुद की राशि में मौजूद रहेंगे। ऐसे में ये दिवाली बहुत ही सौभाग्य और आर्थिक संपन्नता बढ़ाने वाली रहेगी। दिवाली हर साल कार्तिक मास की अमावस्या को मनाई जाती है। इस साल अमावस्या तिथि 24 अक्टूबर को शाम पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से शुरू होगी, जो कि 25 अक्टूबर को शाम चार बजकर अठारह मिनट पर समाप्त होगी। तो वहीं लक्ष्मी पूजन का मुहूर्त शाम छह बजकर तिरपन मिनट से शुरू होकर रात आठ बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। लक्ष्मी पूजन की अवधि एक घंटा तेईस मिनट की है। इस बीच आप लक्ष्मी पूजन कर सकते हैं। वहीं लक्ष्मी पूजा के दौरान किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, आइए उन पर बात कर लेते हैं। ध्यान रखें कि पूजा स्थल पर देवी लक्ष्मी की दो मूर्तियां ना रखें, ऐसा होना वास्तुशास्त्र की दृष्टि से शुभ नहीं माना जाता। साथ ही स्थापित की गई मूर्ति या चित्र कहीं से खंडित यानी कि कटा-फटा नहीं होना चाहिए। ऐसी प्रतिमा या चित्र की पूजा करना शुभ नहीं होता है। पूजा करते समय खुश रहें, किसी भी गलत तरीके के विचार अपने मन में ना लाएं और हो सके तो परिवार के साथ बैठकर ही पूजा करें। पूजा के दौरान शुद्ध घी का एक बड़ा सा दीपक जरूर जलाएं, जो अगले दिन तक जलते रहना चाहिए। पूजा के दौरान उपयोग की गई पूजा सामग्री को सम्मानपूर्वक किसी नदी में प्रवाहित करें, भूलकर भी उसका अपमान न होने पाए। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बाकी की खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए JJN News.